राघव संस्कृत्यायन जी, स्वागत है आपका।
जी नमस्ते, आवाज़ आ रही है मेरी?
हाँ जी, आ रही है।
जी, आज मैं आपका चैनल देख रहा था, आज ही आपका लाइव भी हो गया, जुड़ गया मैं। कई वीडियो देखा।
जी, जी, बताइए। हुँ, हुँ।
अभी आप स- गुरु घासीराम या संत घासीराम किनके बारे में बता रहे थे। उनके 21 शिक्षाओं के बारे में बात किया आपने, जिससे लग रहा है कि आप सहमत हैं कि उनकी शिक्षाएँ अच्छी थी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
सही सोच रहा हूं मैं?
जी बिल्कुल, गुरु जो जो दुर्गुण है वो।
शिक्षा 21 नहीं 21 दुर्गुण थे और उसकी उन हाँ, वो दुर्गुण थे वो दरअसल।
तो सर आप लोग एक तरफ तो उनको मान रहे हैं कि वो दुर्गुण हटाने की बात जो है वो सही है, सहमत भी हैं, और वही दुर्गुण आप लोग फैलाते भी हैं।
हुँ। अच्छा, क्या फैलाते हैं बताइए?
झूठ बोलना आप लोग बोलते हैं, नफरत आप लोग फैलाते हैं, द्वेष आप में भरा हुआ है।
अच्छा, झूठ बोलते, क्या झूठ? अच्छा, क्या नहीं, नहीं sir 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 sir, आप जो चीज़ बोल रहे हो ना उसका प्रमाण भी देते चलिए। चलिए, क्या झूठ बोलते हैं सर ज़रा बताएँगे?
अ,
हुँ।
ये अमित तिवारी जी का एक आप ही के चैनल पर है वीडियो,
हुँ।
तो उन्होंने कहा मैं हिंदू धर्म को अपने पैर के अंगूठे के नाखून के नीचे रखता हूं।
हाँ जी, बिल्कुल, वो तो हम सभी रखते हैं।
तो जो हिंदू धर्म मानता है उसके लिए उसके प्रति नफरत है कि नहीं?
अच्छा, ये नफ़रत है आपको। हाँ, इसके आगे चलिए फिर मैं बताता हूँ ये नफ़रत है या क्या है, चलिए
हाँ।
पूरी बात इनको कर लेने देते हैं।
इसके आगे।
और और कुछ है शिकायत सर?
हाँ, हाँ, पूरी।
एक ही बार में पूरी शिकायत कर लीजिए।
हाँ। हाँ, पूरी आज पूरी बात सुनी जाएगी।
और फिर
आज से थोड़ा हमने चेंज किया है कि पूरी बात सुनी जाएगी, उसके बाद हम जवाब देंगे।
हाँ, आज हम पूरी बात सुनेंगे।
हाँ।
और दूसरा कि
मैं पॉपकॉर्न निकाल रहा हूँ। हम्म।
हाँ, पॉपकॉर्न निकाल लीजिए आप, आपके लिए जरूरी है, वो
हुँ।
हम्म, पूरी
हुँ।
जरूरत पड़ेगी आप।
शिकायत।
मैं किताबें निकाल लेता हूँ।
जी जी।
हम्म, हम्म।
<laughs>
हाँ, पूरी शिकायत लगा लीजिए सर पहले।
हाँ हाँ।
हाँ।
और दूसरा ब्राह्मण जो है लूटते हैं,
पूरी शिकायत। हम्म।
किसको लूटा है ब्राह्मण ने?
पूरी बात रख लीजिए, एक-एक से जवाब हाँ,
अरे हमसे सवाल मत पूछिए, शिकायत लगाते जाइए बस।
नहीं, शिकायत यही है कि ये झूठ है आपका, एक तो नफरत हो गया, एक आपका झूठ है,
हाँ, जवाब फिर पूरे मिलेंगे। हुँ। हुँ।
हम्म, और?
और द्वेष तो आपका ब्राह्मणों से है ही।
और?
हुँ।
तो यही ये तीन दुर्गुण तो आप में दिख रहे हैं।
हुँ।
यार चार दाना पॉपकॉर्न नहीं खाने दिए, मेरे को लगा कुछ सौ डेढ़ सौ टाइप के होंगे शिकायत।
अरे!
चलो एक एक पे आते हैं,
<chuckles> अरे यार, ये तो इतने
यही तो अमित तिवारी जी
चलो एक एक पे आते हैं आजाद
इतना कम
आप यही जवाब नहीं
भाई।
दुर्गुण नहीं होता है।
दे पाएंगे प्रभु,
अरे राघव भैया थोड़ा सुनो
हुँ।
आपका पॉपकॉर्न खत्म हो जाएगा।
तो यार, जवाब तो ले लो यार। यार राघव जी सुनिए ना, राघव जी,
अब राघव जी देखिए, आपको बोलने का मौका दिया,
हम्म।
राघव जी अब आप, अब आप निकाल
बस अब आपका टर्न आएगा तब
हाँ, मेरा बात खत्म हो गया,
लो पॉपकॉर्न, आराम से बैठो
तो बोलने दिया जाएगा।
अब जवाब आप दीजिए, मेरा
अब।
हाँ,
खत्म हो गया।
तो अरे तो वही तो
हाँ, जवाब दो।
हम्म।
कर रहा हूँ, उसमें भी आप बीच में आप घुस रहे हो भाई, सुनो। चलिए झूठ पे आते हैं।
हम्म।
मैं जब ये कहता हूं कि भाई रामचरितमानस की अठारहवीं चौपाई में लिखा है कि जुग सहस्त्र जोजन पर भानु लीलियो ताही मधुर फल जानू, लिखा है कि हनुमान जी ने जब देखा आसमान की तरफ तो उनको सूरज जो है वो एक मीठे फल के समान दिखाई दिया और उसको लीलने के लिए वो कूद गए।
हम्म।
यार ये झूठ लिखा हुआ है, इस झूठ को बताना मेरा मेरा फर्ज है, मेरा दायित्व है, मेरा कर्तव्य है।
हाँ। हाँ, हाँ, है, है।
हैं हूं नहीं करे भाई, आप चुप रहिए, आप आपकी कमेंट्री नहीं चाहिए।
हाँ।
जब आप शिकायत लगा रहे थे ना तो मैं बीच में कमेंट्री नहीं किया था।
हम्म। हम्म।
आजाद, इनकी चोंच दबा के रखना, एक एक
हम्म।
हम्म हम्म।
पे आएंगे। तो भाई हनुमान जी क्या, हनुमान जी के पिताजी भी सूरज नहीं खा सकते ना। ऐसा है भाई कि सूर्य जो है उसके सरफेस टेम्परेचर ही पचपन सौ डिग्री सेल्सियस होता है। अगर हनुमान जी सिर्फ ये कोशिश करें ना कि मैं सूरज को खा जाऊंगा, तो वो सूरज के आधे दूर पे जाके ही उसके जो सोलर फ्लेयर्स हैं उससे जल के मर जाएंगे भाई। ठीक है, दूसरी बात है, हनुमान जी अगर सूरज के पास जाएंगे तो हनुमान जी को सूरज से बड़ा होना पड़ेगा सूरज को खाने के लिए। तो हनुमान जी जैसे ही सूरज के पास गए ना तो एक्चुअली में पूरा सोलर सिस्टम कोलैप्स हो जाएगा। ठीक है, ये तो मैंने फिजिक्स में पढ़ा है भाई कि आइंस्टाइन की जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है जिसमें स्पेस टाइम का कर्वेचर होता है, उस कर्वेचर के कारण सन के इर्द गिर्द ये जितने प्लेनेट से रिवॉल्व कर रहे हैं, तो कितनी बड़ी गप मारा भाई तुलसीदास ने। इसीलिए भाई ये झूठ को बताना मेरा काम है, और जो इसको मानता है वो झूठा तो है ही है, ठीक है, जो इस बात को मानता है महामूर्ख भी है। दूसरी बात पे आता हूं, इन्होंने कहा कि आप ब्राह्मणों के प्रति नफरत फैलाते हैं। यार आपके शंकराचार्य के भाष्य से लेके तुलसीदास तक, इवन आपका जो आर्य समाज जी था स्वामी दयानंद सरस्वती, इन लोगों ने इस देश की एक बहुत बड़ी आबादी के ऊपर अपने धार्मिक ग्रंथों में इतनी अनर्गल बातें लिखी हैं, उनको इंसान के जैसा इंसान नहीं माना है। ठीक है, तो यार मैं नफरत नहीं फैला रहा हूं, मैं उनको याद दिला रहा हूं कि भाई ये ऐसी ऐसी बातें हैं, इनके धार्मिक किताबों को मानने की आपको जरूरत नहीं है। और तीसरी बात पे भी मैं आता हूं, मैं इनके साथ ही साथ में जोड़ता हूं कि इन्होंने कहा कि मैं मैंने ये कहा है कि मैं brahman dharm को अपने अंगूठे की के जो नाखून है ना उस पे रखता हूं, जो अंगूठे की नोक पे रखता हूँ। हाँ रखूंगा ना, मैं मैं रखूंगा, क्योंकि मैं ये समझता हूं कि जब मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूं ना तो मैं पिछली पीढ़ियों का भार लेके भी यहाँ पे बैठा हुआ हूँ। किसी ना किसी पीढ़ी को आके ये कहना पड़ेगा मैं भी एक ब्राह्मण परिवार में पैदा हुआ हूं, लेकिन मैंने खुद को ब्राह्मण मानना बंद किया क्योंकि ये नफरत की डोर कहीं तो टूटे।
यार ये चीजें कहीं तो बदले, तो शायद ये दायित्व तो हमारी पीढ़ी के ऊपर उतरा है और शायद ये जो दायित्व है इसका निर्वहन करने के लिए मैं यहाँ पे बैठा हूं। तो ऐसे brahman dharm को जो इंसान को इंसान नहीं समझे, जो औरतों के बारे में ये लिखता है कि औरतें किसी के काम की औरतें अ, अ, सुंदर या कुरूप पुरुष नहीं देखती, किसी की भी हो जाती है, मैं ऐसे brahman dharm को अपने जूते की नोक पे रखता हूं। हाँ, मैंने ये सब चीजें कही हैं। हाँ, यही बात है। चोंच खोल दो इनकी।
हाँ जी भाई, अनम्यूट कर लो और बताओ, सच बोलना क्या नफरत फैलाना होता है? और क्या झूठ बोलना ही मतलब?
नहीं, अ, इन्होंने सच नहीं बोला। नहीं नहीं, जवाब में इन्होंने सिर्फ झूठ ही बोला है।
अच्छा, इसने सच नहीं बोला?
फिर हाँ, झूठ बोला इन्होंने, फिर अभी दोबारा दो झूठ बोल दिया।
अच्छा, फिर से दिखाऊं आपको, यहाँ से दिखाऊं फिर क्या झूठ बोला?
हाँ, ये तो बोल रहे हैं कि मैं brahman dharm, मैं खुद को ब्राह्मण नहीं मानता, लिखती तिवारी है, एक झूठ। दूसरा झूठ इन्होंने बोला कि विवेकानंद को मैं बता रहा हूं कि तुमने बड़ा गल, सुनिए सुनिए पहले, नहीं सुनिए।
हाँ, बस बस बस, ये इसी पे रुको, इसी पे रुको, इसी पे रुको, इस पे ही रुको, बस बस, ना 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 ना, आजाद चोंच चोंच पकड़ो। देखो यार, मैं अपने आप को ब्राह्मण नहीं मानता, लेकिन अगर तिवारी नहीं लिखूंगा ना तो ब्राह्मणों की छाती पे सांप नहीं दल पाऊंगा। ये तिवारी लिखने का ही अच्छा उच्छा नहीं, ये तिवारी लिखने का कारण ही यही है कि मैं ये लोगों को बताऊं कि एक ब्राह्मण घर में पैदा होके भी मैं brahman dharm को लात मार सकता हूं और मैं इस देश के उन लोगों के साथ में खड़ा हूं जिनका शोषण आपके brahman dharm ने किया है।
अच्छा। हम्म।
तो ये तिवारी जो है ये अंधा कुटिल सांप है जो आपके brahman dharm के पिछवाड़े में घुसाता रहता हूं मैं बिठा के, ठीक है। नहीं तो नाम रूप के भेद सब यार, ये ये जितने ये इवन आपका नाम मेरा नाम ये हमको दूसरों ने दिए, ठीक है।
हाँ जी बिल्कुल
हम है होमोसेपियंस, यहाँ पे कोई भी कुछ भी नाम लिख सकता है, लेकिन चूंकि आपके brahman dharm ने अगर दिया ना सरनेम मुझे, तो चलो ठीक है। इसी सरनेम को देखिए, मैं मैं अपने जीवन में तय किया हूं मैं कि कमजोरी को ताकत बनाऊंगा। लो, मैंने अपनी ताकत बनाया। अब मैंने इसी तिवारी सरनेम को रखा और इसी तिवारी सरनेम के साथ लोगों के बीच में यह संदेश दूंगा मैं कि यार देखो मेरे ब्राह्मण दोस्तों, मेरे युवा ब्राह्मण दोस्तों, खास तौर से इस पीढ़ी के लोग, आप भी इस जंजाल से बाहर निकलो, देश के वंचित वर्ग के साथ में आके खड़े हो जाओ, क्योंकि अब जो युग है वो वैज्ञानिक युग है, अब ये बात कुछ और है। इसीलिए ये सरनेम तब तक लगा रहेगा जब तक आप लोगों के पिछवाड़े में आग लगती रहेगी, ठीक है।
बिल्कुल।
चलो
हाँ मैं
अच्छा,
भाई चलो।
पढ़वाऊंगा।
इसमें और राघव जी एक बात और, राघव जी, राघव जी सुन लीजिए एक मिनट, मैं इस पे और कुछ थोड़ी दो बातें जोड़ देता हूँ।
आ, आ, इसके बाद और झूठ बोला इन्होंने अभी।
दरअसल जो तिवारी सरनेम लगा है, मुझे भी पहले ऐसा लगता था कि सरनेम लगाने से जातिवाद खत्म नहीं होगा, लेकिन जब हमने लॉजिकली सोचा और इसके रिजल्ट देखे, जब मैंने ये सोचा कि अ, सरनेम लगाने से अगर रैशनैलिटी को बढ़ावा दिया जा सकता है, जो शोषित समाज है उसके साथ खड़े होकर अगर कोई सरनेम यूज़ करके जो शोषण करने वाला समाज है उसमें रैशनैलिटी फैलाई जा सकती है, तो इसका यूज़ किया जाना चाहिए। यहाँ पर देखा हूँ कि अ, क्योंकि ब्राह्मण धर्म का और जो ब्राह्मणवादी मानसिकता के लोग हैं उनका ये रिकॉर्ड रहा है कि उन्होंने बहुजन समाज के साथ धोखा किया है, उनको गुमराह किया है, उनको बेवकूफ बनाया है। तो एक जो अ, बीच में ट्रस्ट का फैक्टर आता है वो वहाँ पर टूट-सा नजर आता था। लेकिन अ, जो लोग रैशनल भी थे, इवन जो सो कॉल्ड अपर कास्ट से आते हैं, भले वो प्योर रैशनल हों, उनके अंदर ये अ, ये उनके अंदर ये भावना है कि हमारे जो पूर्वज रहे हैं उन्होंने अत्याचार किए हैं जो नहीं करना चाहिए था, हम उन पे शर्मिंदा हैं और हम जातिवाद को अ, लात मारते हैं और हम ये ब्राह्मणवाद को, इन पाखंडों को, इन धूर्तता को लात मारते हैं और हम इन सारी चीजों को छोड़ते हैं। लेकिन उन्हें फिर भी यहाँ पर आकर अ, आने में ये डर लगता था कि दरअसल ये लोग जो बहुजन समाज के लोग हैं, कहीं इनके अंदर ये ब्राह्मण लोगों के प्रति नफरत तो नहीं है। उन्हें ऐसा लगता था कि ये शायद ब- जो बहुजन लोग हैं वो नफरत करते होंगे। लेकिन जब ये तिवारी सरनेम यहाँ से यूज हुआ और यहाँ पर लोग जो अ, जो so called upper caste, so called ब्राह्मण अ, फैमिली में जन्म लिए, लेकिन उन्होंने उसको लात मारी और यहाँ पर जो रैशनल लोग थे वो सामने निकल कर आए, तो पता चला उन्हें भी कि बहुजन समाज है ना तो उनसे नफरत करता है और ना कभी की है। वो नफरत उनसे करता है जो इम्पोस्टर्स होते हैं, जो घुसते हैं बहरूपिये के रूप में और धोखा करते हैं। लेकिन जो सच्चे रैशनल होते हैं, जो दूसरों की पीड़ा को समझते हैं, उनके साथ बहुजन समाज हमेशा साथ खड़ा रहा, उनको साथ लेकर चलता है। तो ये तिवारी सरनेम यूज हो, अ, करने की वजह से यहाँ पर हमारे बहुत सारे सो कॉल्ड अपर कास्ट के रैशनल साथी हैं जो आज हमारा सपोर्ट करते हैं, हमारे साथ हैं। तो ये इसलिए भी ये तिवारी सरनेम यूज होना बहुत जरूरी।
आजाद, इतनी खूबसूरत बात कही यार आज आपने, आज आपने फिर से दिल जीत लिया, बहुत खूबसूरत बात कही आजाद आज आपने। दूसरी बात यह है यार, मैं तो अपने असली नाम के साथ यहाँ बैठा हूँ, ये तो अपने असली नाम के साथ आए भी नहीं है राघव भाई तो, ठीक है, तो झूठा कौन हुआ।
हम्म।
दूसरी बात, आजाद ने इतनी बढ़िया बात की। राघव जी आपको पता है मैंने आपके ब्राह्मण धर्म को लात मारा ना, ठीक है, तब से आज तक यहाँ पे मुझे प्यार और आशीर्वाद ही मिला है, ठीक है। मेरी माताएँ बहनें जो देखती हैं, जो कभी स्ट्रीम में नहीं आती लेकिन स्ट्रीम को सुनती है ना, वो अपने अपने दिल पे हाथ रख के दुआएँ देते रहती कि ले बेटा लड़ तू इस ब्राह्मण धर्म से, ठीक है। ये इंसानियत का काम चल रहा है यहाँ पे। यहाँ पे जातिवाद से लड़ना मैं ऐसा मानता हूँ कि न सिर्फ जरूरी है बल्कि कर्तव्य भी है हमारा, क्योंकि ये इंसानियत के लिए बहुत जरूरी है।
इसलिए ये काम चल रहा है यहाँ पे। आप लोगों को ना मगर ये खूबसूरती कभी दिखाई नहीं देगी ना, क्योंकि आप लोग हमेशा से जातिवाद ही करते आए हो। आप चाहते हो कि वो जो स्टेटस को है वो बने रहे। आप कुछ लोगों से ये आ, आपने कुछ लोगों के बारे में ये सोच लिया है कि वो हमेशा आपकी नालियां ही साफ करते रहे, उनको आप हमेशा अछूत समझो। यही काम सब तो आप लोगों ने किया है ना हजारों साल तक। तो मैं क्यों आपकी सड़ी गली परंपरा का हिस्सा बनूं यार? मैं नहीं चाहता हिस्सा बनना इसका। मैं इंसान हूं, मैं इंसान होके पैदा हुआ हूं, मैं मरूंगा भी वैसे ही। और ये भी बता दूं, आपका brahman dharm ना मेरे को जला भी नहीं पाएगा, ठीक है? मैंने अपना शरीर जो है दान कर दिया है, एफिडेविट साइन करके जो हमारे यहाँ का हॉस्पिटल है ना उसमें दे भी चुका हूं मैं कि मरूंगा ना तो मेरा शरीर भी विज्ञान के काम आएगा। तो आपके brahman dharm पे तो जीते जी तो थूका ही थूका मैं, अरे मरते समय मेरी लाश थूक के जाएगी आपके brahman dharm पे। लो भाई, तो आप क्या सिखाओगे यार सच और झूठ को?
अच्छा देखिए
आप खुद ही झूठी परंपरा के वहन करने वाले लोग हो।
देखिए ये सोमदत्त सर हैं, वो कह रहे हैं आजाद जी मैं भी तथाकथित ब्राह्मण जाति से हूँ, मैं पूर्णतः तर्कशील हूँ, आपका समर्थक हूँ। देख लीजिए, ऐसे हमारे बहुत सारे साथी हैं, बहुत सारे रैशनल लोग हैं जो इस बहुत सारे हैं यहाँ पर।
बहुत सारे हैं।
अगर वो लिखना शुरू कर देना तो आप पढ़ते पढ़ते आपकी आंखें चौंधे आ जाएंगी। राघव जी बताएं और क्या झूठ बोला आज, अपनी पूरी जो भड़ास है ना निकालिएगा। चलिए हम सुन रहे हैं आपको, यहाँ से कर लीजिए अनम्यूट।
हाँ, इन्होंने इन्होंने झूठ बोला जो शंकराचार्य ने वेद लिख दिया, विवेकानंद ने लिख दिया, इस
शंकराचार्य ने अपने भाष्य में शूद्रों के
शंकराचार्य
हाँ भाष्य लिखा, विवेकानंद ने शूद्रों के खिलाफ लिखा।
खिलाफ नहीं लिखा है?
मैं उनको समझा रहा हूँ, कब मिले थे आप उनसे,
इनको कुछ पता ही नहीं है
विवेकानंद तो खुद शूद्र थे भाई।
शंकराचार्य विवेकानंद से? हाँ, तो ये मिले कब थे अमित
भाई। शंकराचार्य ने
विवेकानंद को देख
तिवारी जी उनसे?
अपने भाष्य में, अपने भाष्य में शंकराचार्य ने शूद्रों के बारे में ये नहीं लिखा है कि अगर इनके कान में वेद वाक्य पड़ जाए तो उसमें गर्म सीसा डाल के उसके कान में डाल दो,
हाँ, अच्छा, तो कब मिले थे आप शंकराचार्य जी से?
नहीं लिखा है यार। बहुत अजीब ही यार ये
शंकराचार्य को आप बता रहे हैं तो उनसे मिलके बताए होंगे ना।
एक ए, अ, अच्छा सुनो ना, महात्मा गांधी का जो नोट है, एक मिनट सुनो ना, महात्मा गांधी का जो चित्र छपा नोट अपनी जेब में रखते हो, महात्मा गांधी से मिले थे क्या कभी?
इतना झूठ तो मत बोलो भैया। हम्म, नहीं, कभी नहीं मिले थे ना, उनको सिखाने जाते हैं कभी।
तो फिर उसका उसका जो नोट है उसको क्यों अपनी जेब में लेके घूम रहे हो भाई? उसको फाड़ के फेंक दो, बोले ये तो क्या है, तो कौन सा आदमी है, मेरे को पता ही नहीं इसमें इसके बारे में।
अरे तो आ, आप नहीं, आ, आप तो सिखाने जाते हैं ना फिर।
यार थोड़ा लॉजिकल आप सर सर थोड़ा सा ना प्लीज, अरे सर थोड़ा दिमाग की बात कीजिए ना, ब्राह्मण देवता प्लीज दिमाग की बात कीजिए।
हाँ हाँ,
कुछ ऐसी बात कीजिए ना जहां पे लॉजिकली आप मेरे से कुछ बात कर सको ना प्लीज। मतलब आप अपनी अल्प बुद्धि का परिचय दे रहे हैं यहाँ पे लगातार।
वही तो आप कर नहीं रहे हैं। आ, आ, वही तो वही तो आप परिचय दे रहे हैं अपनी बुद्धि का।
कुछ ऐसी ऐसी चीज बताओ जहां पे मैंने झूठ बोला, कुछ ये बताओ आप मेरे को। ये बोलना कि क्या शंकराचार्य से मिले थे, अरे यार आप लोग भगवान शंकर का जो लिंग को रगड़ रगड़ के पूजा करते हो, तो भगवान शंकर के लिंग को क्या सही में देखे थे क्या?
हाँ, झूठ तो
हाँ, ऐसे तो मैं आपको हजार बातें बोल सकता हूँ।
नहीं तो,
हाँ, दय हनुमान दान दून थागर करते रहते हो तो क्या वो बंदर आप क्या, नहीं नहीं एक मिनट सुनो ना, दय हनुमान दान दून थागर जब करते हो तो क्या वो बंदर आपके घर सुबह नाश्ता करने आता था क्या?
तो कौन बोलता है आपसे देखा? आप आप तो बोल रहे हैं मैं शंकराचार्य को समझा रहा हूँ।
हाँ यार सौ बातें तो मैं भी ऐसी बता दूंगा आपको।
वो हमारी आस्था है, आस्था है हमारी।
यार कहाँ की बात कर रहे हो यार आप?
अरे तो आप बोल रहे हैं कि मैं शंकराचार्य को समझा रहा हूँ।
कुछ ऐसी बात कीजिए, कुछ रेफरेंस मेरे पास लेके आइए, कुछ लिखित प्रमाण लाइए कि कुछ ऐसी मेरे को चीजें बताइए, आपने यहाँ पे ये कहा, यहाँ पे ये गलत है, ऐसा बोलो।
हाँ तो गलत कहा आपने।
क्या गलत था बताओ?
आप शंकराचार्य को समझा समझा रहे हैं, बोल रहे हैं। कब कब मिले थे आप शंकराचार्य से?
<laughs>
जो मर गया उसको भी
क्या?
भगवान शंकर के लिंग को सही में देखे थे क्या आप?
समझाएँगे आप?
भगवान शंकर के लिंग को सही में देखे थे क्या आप?
वो हमारी आस्था है, शंकर था नहीं था छोड़िए ना, कोई भगवान है जिसने बनाया है।
अच्छा, वो आपकी आस्था है। हाँ, जब आपके ऊपर बात आएगी तो आस्था है आपकी।
हाँ हाँ वो आस्था है, रहेगी।
जब कामाख्या देवी के मंदिर में सती की योनि की पूजा होती है तो क्या सती की योनि को देखे हो क्या सही में आप?
वो बस योनि की पूजा करते हैं सती की, सती का हर अंग पवित्र है।
हर अंग पवित्र है। और अ, अ, अच्छा ये बताओ, ब्रह्मा विष्णु महेश कहाँ रहते हैं?
हाँ
चलो बताओ।
किसी को पता थोड़ी है, लेकिन रहते हैं।
आपको पता ही नहीं, योनि के मध्य में रहते हैं। अब आप बोलोगे झूठ बोल रहे हैं, तो चलो मैं यही दिखा देता हूँ।
तो क्या हुआ? हाँ ठीक है,
दिखा दीजिए, दिखा
हाथ कंगन को आरसी क्या,
योनि के मध्य में
दीजिए।
पढ़े लिखे को फारसी क्या?
रहते हैं, अच्छी बात है, उसमें खराबी क्या है?
हाँ, देख
हाँ,
राघव जी, आप अमित जी आप दिखाइए तब
लीजिए।
बात है।
तक मैं इनको एक बात बोल देता हूँ। देखिए राघव राघव जी सुनिए ना।
यहाँ मैं सिर्फ आपके झूठ पर बात करने आया हूँ, जो आप झूठ बोल रहे हैं।
हाँ।
आप बोल रहे हैं कि मैं पिछले जन्म का भार लेकर के यहाँ बैठा हूँ, पुरखों का। किसने दे दिया आप भार आपको?
मैं पिछले जन्म नहीं बोला रे बाबा, एक मिनट रुको रुको, मैं पिछले जन्म नहीं बोला, मैं बोला कि भाई मैं पुरानी पीढ़ियों का भार लेके बैठा हूँ।
हाँ,
भारत का इतिहास को उठा के देखो, भारत का इतिहास एक दमन का इतिहास है, ब्राह्मणों के द्वारा दमन का इतिहास है भारत का इतिहास, ठीक है?
किसने दे दिया ठेका आपको? टेंडर कब निकल गया आपके नाम में? हाँ
तो यार आप ना देखो, आप मेरे को शब्दों में से नहीं पकड़ सकते हो, मैं आपसे कहीं ज्यादा पढ़ा लिखा हूँ, और दूसरा अभी मैं ज्यादा पढ़ा लिखा होने के ही कर्तव्य से आपको कुछ और भी चीज अभी पढ़ा देता हूं मैं।
हाँ, कहीं अब क्या फर्क पड़ता है?
आजाद भैया मेरा स्क्रीन शेयर कर दे, ये लो भाई।
पढ़े लिखे लोग भी लंपट होते हैं, जो पढ़ा लिखा।
अब सुनो, सुनो पहले।
हाँ, शंकराचार्य लंपट थे, सही बोले।
हुँ।
ये देखो भाई कामाख्या तंत्र में ये त्रिम, ये देखो आपका कामाख्या तंत्र में आगे राधेश्याम चतुर्वेदी, आप ही, आप ही के ब्राह्मण देवता, ठीक है।
चलो।
पता नहीं ये इसने देखा ही कि योनि को, ये देखो क्या लिखा है, जो नीच व्यक्ति योनि की निंदा है उससे घृणा करता है, हे देवी शिव की आज्ञा से वो शीघ्र ही रौरव नरक में जाता है। मतलब मतलब एक नरक का भी ना कैटेगरी भाई, रौरव नरक में जाएगा ना, मतलब योनि का तो निंदा करना ही नहीं, योनि का बस तारीफ करते रहो, आहा हा योनि तू कितनी सुंदर दिखती, आहा योनि आज तेरे बाल बड़े खूबसूरत दिख रहे हैं, आहा हा योनि आज कौन से ब्यूटी पार्लर से हो क्या, बस यही करते रहो बैठ के। ये है brahman dharm. इसको जूते के नोक पे नहीं रखू तो क्या करूं। कामाख्या देवी योनि के मध्य में रहती है, योनि के चारों ओर उगे हुए चिकुर चिकुर में योगिनी रहती है भाई। वो जो चिकुर चिकुर है ना उस, उसका भी एक ठो वो बता दी है ना ब्राह्मणों ने कि इसमें योगिनी लोग लहराते लहराते हुए रहते हैं। योनि के चार त्रिकोण में शिव विष्णु और ब्रह्मा रहते हैं। ये, ये बोल रहे थे कहाँ रहते हैं हमको पता नहीं भाई। योनि का जो त्रिकोण है ना ठीक है, उसमें शिव विष्णु और ब्रह्मा रहते हैं, इसलिए अपना कल्याण चाहता है साधक तो योनि की निंदा ना करे। ये मेरे को समझाओ भाई, इक्कीसवीं सदी का भारत 2022, आज इस देश को विज्ञान की जरूरत है, ठीक है। आज इस देश का जो युवा है वो चाहता है कि उसका स्थान दुनिया में, विश्व में भारत जो है अग्रणी बन के हर क्षेत्र में आगे आए। क्या मैं अपने देश के युवाओं को बैठ के ये बताऊं कि भैया योनि की निंदा ना करना बाबू भैया, योनि का तारीफ करते रहो, क्योंकि योनि के मध्य में शिव विष्णु और ब्रह्मा रहते हैं और उसके चारों ओर चिकुर चिकुर उगे हैं। यार क्या बात करने के लिए आते हैं लोगों, लोग सोचो, हाँ ये हाल है इनका,
हाँ, और भाई आप आप जो कह रहे थे ना कि हमारी आस्था है, अगर आपकी आस्था इतनी अश्लील हो सकती है तो हमारा ये Constitution, ये हमारा Fundamental Duty है कि हम साइंटिफिक temperament को बढ़ाएं।
ये हाल है भाई।
आपकी ये जो बकवास ग्रंथों को ना यहाँ पर उनकी सच्चाई दिखाई जाए। और अब आपकी इसमें आस्था है तो आप रखिए आस्था, हमारा भी ये Fundamental Duty है कि हम आपकी आस्था को, आपकी आस्था पे सवाल खड़ा करें। और आप ये जो बेवकूफी कर रहे हैं आस्था के नाम पर, इससे हमारी भी फीलिंग्स हर्ट होती हैं। आप जो देश में जो धर्म के नाम पर लोगों को गुमराह करते हैं, जो लूटते हैं, उनके साथ शोषण किया जाता है, जाति के नाम पर उनको मंदिर में घुसने नहीं दिया जाता है, जाति के नाम पर उनकी हत्या कर दी जाती है, किसी को मंदिर घुसने पर उनको मारा जाता है, पीटा जाता है। एक बच्चे के मंदिर में घुस जाने से आपका भगवान जो इतना डरपोक, इतना कायर है कि वो अपवित्र हो जाता है, वो ये नहीं रोक सकता कि उस फैमिली के ऊपर जुर्माना लगा दिया जाता है। ऐसे कायर भगवान को और आपके धर्म को मैं जूते की नोक पे ही रखता हूँ।
और रज़ा जी इसमें एक बात और ऐड करनी है, जैसे ये कह रहे हैं कि म- हमारी ये आस्था है, तो भाई शंकर ने जो शंकर भाष्य किया है ब्रह्म सूत्र का, फिर उसमें भी आप आस्था रखिए ना, उस पर क्यों आप सवाल कर रहे हैं, है ना?
जी।
जैसे आपको बाकी चीज़ों पर आस्था है, तो वैसे आपको शंकराचार्य के ब्रह्म सूत्र के शंकर भाष्य में भी आपको आस्था होनी चाहिए, आपको उस पर फिर सवाल नहीं करना चाहिए, है ना? तो अगर आपको, अगर आप आस्था में टिके हैं तो फिर आपको आस्था सब जगह पे होनी चाहिए। अब ये थोड़ी ना है कि आप एक जगह पे आप क्वेश्चन आंसर्स कर रहे हैं और एक जगह पे जब फंस गए वहां आपने आस्था कह दिया, है ना? तो ये आप दो, दो भाषा आप म-, यूज कर रहे हैं, तो आप कृपया ऐसा ना करें, कृपया एक ही रास्ते में चले। जी अपना माइक, हाँ, हाँ, सर।
दूसरी बात है, देखिए आप realist azad और आइजैक न्यूटन भाई ने बहुत खूबसूरत बातें की, उसमें आगे मैं उसमें और जोड़ देता हूँ। देखिए यार, बात यह है ना सीधी साफ कि यहाँ पे इंसानियत की बात हो रही, मानवता की बात हो रही। इस देश में अभी तक जातिवाद पे बात होती रही, इस देश में हमेशा जो धर्म है इस पे बात होती रही, इस देश में ये बात होती रही कि भाई कौन किस कुएं से पानी पिएगा, इस देश में ये बात होती रही कि कौन जाति का आदमी मंदिर के अंदर नहीं जा सकता, इस देश में ये बात होती रही कि कौन अपनी चुटिया को उगाएगा और मंदिर का पैसा बैठ के खाएगा।
लेकिन अब इस देश में 1950 के बाद में, 26 जनवरी 1950 के बाद में, अब इस देश में इंसानियत की बात होनी चाहिए। मैं अपने संविधान का ही निर्वहन कर रहा हूं। दूसरी बात है, मेरे को पता है कि यहाँ पे बहुत सारे लोग आपके जैसे टुन्नी आते हैं जो कि आपका जो ब्राह्मण धर्म है उसको गिरता हुआ जब देख रहे हैं, ये देख रहे हैं कि ये लड़के तीन बैठ के यहाँ पे इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, और इससे हमारा जो ब्राह्मण धर्म है वो दरअसल जैसे उसकी दीवारें ना जो जो पर्दे होते हैं ना उस तरह से हिल रही है। तो मैं जानता हूं आप लोग ये सब करते रहते हैं बैठ के। एक, एक बाबू आते हैं बोलते हैं मैं डेटा इकट्ठा कर रहा हूँ, एक बाबू आते बोलते हैं तुमको कोर्ट ले जाऊंगा। तो यार ये सब करने से कुछ होगा नहीं, क्योंकि आप कोर्ट भी ले जाओगे तो मैं वहां पे भी जाके यही एग्जैक्टली दिखा दूंगा ना। और जहां से एक बात हमेशा मैं अपने दोस्तों को भी बोलूंगा, देखो भाई सच का निर्धारण जो है ना वो समय करता है। ये अभी आपका ये जो पूरा ये जो हमने आपसे बात की ना, इसका वीडियो काट के हम कल परसों में ही लगाएंगे, ठीक है। हम देख लेंगे कि उस समय कितने comment में हमको प्यार मिलता है और आप आपके साथ में क्या होता है, ठीक है। क्योंकि अब ना ये वो समय नहीं रह गया है, और आप चाहे जितनी भी आप सब बातें कर लें, ब्राह्मण धर्म के लोग कितनी भी बचाने की कोशिश कर लें, इस देश में सावरकरवाद नहीं चलेगा, अंबेडकरवाद ही चलेगा, समझे। उधर साजिश पे साजिश हो रही है, उधर साजिश पे साजिश हो रही है, फिर भी नवाजिश हो रही है। इधर वो नफरतों से जल रहे हैं और यहाँ फूलों की बारिश हो रही है। तो भाई दोस्तों मैं आपसे ये निवेदन करूंगा कि थोड़ा सा लाइव चैट को भी फूल से भर दो यार, ये ब्राह्मण देवता को थोड़ा जलाओ ना यार, आप भी इनको जलाओ यार कि देखो सच बोलने वालों के ऊपर फूल ही पड़ते हैं, ठीक है। आप लोगों ने अपने भगवानों पे बहुत फूल डाले, अब नहीं होगा, अब नहीं होगा, अब आपके ब्राह्मण धर्म की रक्षा नहीं हो पाएगी भाई।
जी। अच्छा भाई, इनकी और भी आस्था देखते हैं, क्या-क्या आस्था है, फिर हम यहाँ से दिखाते हैं इनकी आस्था को, कैसी कैसी इनकी आस्था है। सर और बताइए आपकी क्या-क्या आस्था है जिनको हम हर्ट करते हैं यहाँ पर, आपके कौन से कौन से सेंटिमेंट्स यहाँ से हर्ट किए गए हैं वो भी बता दीजिए। आप जो भी है आज सब बताइएगा।
मेरा सवाल आस्था आप गड़बड़ कर रहे हैं। धर्म है वो तो भगवान रक्षा कर लेगा ना। मेरा सवाल अमित तिवारी पर है।
अच्छा हाँ, चलिए बताइए आपका क्या सवाल है?
धर्म का क्या है? मंदिर, राम मंदिर बन रहा है,
हाँ तो अमित
अच्छा,
1950
तिवारी ने जवाब दे तो
मैं कुछ
की बात की है ना आप,
दिया ना,
पढ़वाता हूँ आपको।
1924 में उद्घाटन होगा राम मंदिर का, बढ़ ही तो रहा, घट
पढ़वाइए।
राघव जी, मैं कुछ पढ़वाता हूँ आपको, आप इसको ध्यान से पढ़ें।
कहाँ रहा है? अब नहीं होगा।
एक मिनट, मैं शॉर्ट में पढ़वा देता हूँ, ज़्यादा लंबा नहीं
हाँ
सावन आते ही जो है बोल
खींचेंगे।
दोस्तों, आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिए।
बम बोल बम शुरू हो जाता है।
दोस्तों आप लोग
अरे यार वो सब आप लोग
ये देखिए,
लाइक शेयर करते रहिएगा।
के साथ होता है, ठीक है। सावन के अंधे को ना सब हरा ही हरा दिखाई देता है, समझे। अभी आपको पता भी नहीं है अंदर खाने क्या चल रहा है। जाके अपने छोटे घर के बच्चों से पूछो, बेटा हनुमान जी उड़ता था क्या?
राम मंदिर बन रहा है अंदर खाने, बन के तैयार हो रहा है।
बोलेगा नहीं पापा आयरन मैन उड़ता है, हनुमान जी को तो उड़ते नहीं देखे, आयरन मैन उड़ता है बोलेगा, समझे। आपको कुछ आता पता ही नहीं है यार, आपके नीचे से ना जमीन सरक गई है, आपको नहीं, आपको इस बात का अंदाजा भी नहीं है।
आप अंधे हो गए हैं देखते हुए, राम मंदिर उतना भव्य बन रहा है,
तुम्हारे पांव के नीचे जमीन नहीं, तुम्हारे पांव के
चलिए ये देख लीजिए।
भव्य राम मंदिर बन रहा है,
नीचे जमीन नहीं, कमाल ये है फिर
राघव जी चलिए सुन
भव्य राम मंदिर आपके
भी तुम्हें यकीन
लीजिए।
सीने पर।
नहीं। पढ़ो इनको, पढ़ाओ पढ़ लो
क्या करोगे राम मंदिर यार,
आप
भाई,
राघव राघव
आपकी
क्या करोगे राम
राघव जी ये
छाती
मंदिर?
पढ़िए चलिए।
राम मंदिर को घुसा लो।
क्या करोगे राम मंदिर?
ये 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 पढ़ो ये पढ़ो।
ये देखो इसको पढ़ो ना, आपके लिए ब्राह्मण देवता क्या हाँ, इसको पढ़ लीजिए देखिए। अ, वह धर्म वह धर्म शास्त्रों यानी ब्राह्मण जो है, brahman dharm शास्त्रों की दृष्टि में भूसुर अर्थात भूमि पर बसने वाले या सारे संसार का देवता है। उन्हें अपनी काम वासना की पूर्ति के लिए धर्म शास्त्रों ने अनुलोम विवाह करने की छूट दे रखी है। अर्थात ब्राह्मण वर्ण वाला व्यक्ति क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र तीनों जातियों की स्त्री के साथ काम तृप्त कर सकता है। ऐसा कुकृत्य मालाबार में कुछ वर्ष पहले ही समाप्त हुआ, जबकि मालाबार में नंबूदरी ब्राह्मण जगत गुरु शंकराचार्य की जाति वाले नायरों शूद्रों की लड़कियों से संबंधम नामक विवाह करते थे। ऐसी लड़की को अपने माता-पिता के घर पर ही रहना पड़ता था। नंबूदरी ब्राह्मण रात के अंधेरे में नायर लड़की से संभोग करने के लिए उसके माँ-बाप के घर जाता था। उससे संतान भी पैदा करता था, जो संतान लड़की के माता माता-पिता के पास ही रहती थी। ऐसी लड़की को किसी और से शादी करने का कानूनी अधिकार नहीं था। गोया कि वह नंबूदरी ब्राह्मण की वैध या कानूनी तौर पर रखैल पत्नी थी। उससे पैदा हुए बच्चे उस ब्राह्मण पिता की संपत्ति में कोई अधिकार नहीं रखते थे। वह नाना और माता की संपत्ति के वारिस बनते थे। नंबूदरी ब्राह्मण उस स्त्री के घर में खाना नहीं खा सकता था क्योंकि वह शूद्रा थी। देख लो भैया, है ना? अब ये देखो, ये अब ये जो है अगली जो बात है, ये एक पढ़े लिखे व्यक्ति की।
गोलवलकर ने भी अपनी किताब है ना, हम या हमारी राष्ट्रीयता, उसमें एग्जैक्टली न्यूटन सर यही वाली बात को लिखा है ना, तो ये आप एकदम परफेक्ट पढ़ रहे हो।
अच्छा। अरे बाप रे! ये देखिए आगे। संक सर शंकरन नायर ऐसा पहला व्यक्ति था, यानी जो नायर जो एससी कास्ट के लोग थे। सर शंकरन नायर ऐसा पहला व्यक्ति था जिसने इस प्रकार के विचार के खिलाफ आवाज उठाई थी। के एम मुंशी गुजराती ब्राह्मण था, बड़ा प्रसिद्ध वकील और आर्य संस्कृति का बड़ा पोषक रहा है। अपने आप को जामदग्न्य ब्राह्मण कहलाता था। जब उसने अपनी ब्राह्मण स्त्री की मौजूदगी में एक बूढ़े वैश्य सेठ की विधवा और नवयुवती पत्नी लीला से शादी कर ली, तो उसकी ब्राह्मण बिरादरी ने आपत्ति उठाई कि ब्राह्मण होकर वैश्य स्त्री से विवाह करने पर उसका सामाजिक बहिष्कार क्यों न कर दिया जाए। तब मुंशी महोदय ने धर्मशास्त्रों का यह फतवा दिया कि ब्राह्मण को तीनों निम्न वर्णों की स्त्रियों से अनुलोम विवाह करने का अधिकार है। लो बताओ भैया, एक स्त्री के रहते हुए दूसरी स्त्री से शादी हो रही है यहाँ पर, और नंबूदरी ब्राह्मण जो है आप, हाँ ये हो रहा है भैया, बताओ।
ये है यार बताओ, ये है बताओ यार।
ये है सनातन संस्कृति।
और थोड़ा जमीन पे उतर के देखो ना सर क्या हालत है आजकल के, क्या कोई मतलब छोटे बच्चे सोलर सिस्टम को अपने स्कूल से पढ़ के आते हो मानेंगे, वो बोलेंगे, उनको बता के थोड़ा देखो कि भाई हनुमान जी सूरज खाते क्या बोलेंगे, हंसेंगे। दूसरी बात, राम मंदिर का ताना मार रहे हो यार, आपको ये ताना ना मेरे को नहीं मारना चाहिए, ठीक है, ये ताना आपके अपने ऊपर है। अभी डेढ़ साल पहले जब कोविड आया था ना, लोग छटपटा के सड़क पे मर रहे थे। क्यों? क्योंकि इस देश ने इस देश के लोगों ने हमेशा ये सोचा कि हमको मंदिर बनाना है। काश इस देश के लोगों ने सोचा होता कि हमको हॉस्पिटल बनाने हैं। ठीक है, लोग तड़प के मर गए, आपके अपने परिवार के लोग मरे होंगे यार, मैं मान ही नहीं सकता 60 से 70 लाख लोग मरे कोविड में।
राम मंदिर के राम राम मंदिर के जो पुजारी वगैरह थे उनको भी तो कोरोना हो गया था, वो उनको नहीं बचा सका यार।
ठीक है। हाँ, तो भाई इनको खुद ही को कुछ अब, अब, मतलब पता नहीं यार, ये राम मंदिर बड़ा भव्य बन रहा है उस पर खुश हो रहे हैं।
किस लिए मंदिर?
अरे काश आप खुश होते कि दुनिया का सबसे खूबसूरत हॉस्पिटल बनाया हमने, काश आप खुश होते कि दुनिया की सबसे बेहतरीन कॉलेज हमने बनाया, काश इस बात पे खुश हुए होते यार। तो यार आपके पास तो कुछ बोलने को है भी नहीं ना, तुम्हारे पाँव के नीचे कोई जमीन नहीं, कमाल ये है फिर भी तुम्हें यकीन नहीं। मैं बेपनाह अंधेरों को सुबह कैसे कहूं, मैं इन नजारों का अंधा तमाशबीन नहीं। तो भाई मेरे को ना भाई प्लीज माफ कीजिए आप लोग, मैं आपके brahman dharm को जूता मारने के लिए पैदा हुआ हूं, आप ऐसा समझ लो यार, क्योंकि आप लोग यही सब सोचते हो ना बैठ के कि कौन किस लिए पैदा हुआ, जन्म कुंडली बनाते रहते हो बैठ के, तो आप यही सोच लो कि ये मतलब ये एक ब्राह्मण परिवार में पैदा हो गया है और ये brahman dharm को जूता ही मारेगा भाई, इसका काम ही यही है। आप यही सोचो, क्योंकि मैं तो इस देश के शोषित और वंचितों के साथ ही खड़ा रहूंगा, क्योंकि मैं इंसान हूं भाई। मैं नहीं समझता कि आप, आप लोगों के पास में इंसानी दिल भी है, ठीक है। तो मैं तो इंसान हूं भाई, मैं इंसान पैदा हुआ, मरूंगा भी वैसे ही, ठीक।
नहीं नहीं, बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, बड़ा खूबसूरत बात है कि आप खड़ा रहेंगे शोषित के साथ।
तो अपने पाखंडवाद की ना बनाइए आप पोंगली, और उसी राम मंदिर पर गर्व कीजिए।
हाँ, कहाँ खड़ा रहेंगे सर? अभी तो
कल के दिन कोरोना जैसे कोई और बीमारी आई और छटपटा के लोग मरे ना, तो फिर याद कीजिएगा। काश ये सोचे होते कि इस देश के ना, इस देश में बड़े-बड़े कॉलेज बने होते, आपके मेरे होने वाले बच्चे जो हैं वो पढ़ लिख के कुछ अच्छा काम करते, ठीक है, पूरी दुनिया में नाम रोशन करते।
आज
हम ये सब तो नहीं कर पा रहे हैं, हिंदू मुस्लिम हमको जरूर करना है, और वो भी आप, वो भी ना इस देश के उन्हीं वर्गों से आप कराना चाहते हैं जिनको आपने मंदिर में नहीं जाने दिया। आज आप चाहते हो कि वो जाके आपके लिए मुसलमानों से लड़ें, क्योंकि आपकी संख्या है ही नहीं। तो मैं इन बेवकूफ बातों में तो मैं आपका साथी नहीं हो सकता यार, सॉरी, ठीक है।
हम्म,
जी आगे बताएं राघव जी।
कहाँ खड़ा रहेंगे सर आप, यूरेशिया में कि थाईलैंड में जाके?
राम मंदिर जाइए ना आप, अ, अभी आपकी तबीयत सुनिए ना, अगर आपकी तबीयत खराब हो जाए,
अरे एक, एक मिनट बाबा सुनो, आपको यूरेशिया
हाँ।
राम मंदिर जाइए इलाज कराने।
भेजूंगा, यहां से मेरे को कोई नहीं भेजेगा यूरेशिया, समझे आप?
नहीं नहीं, नारा ल, नारा लग रहा है।
ना ना ना, मैं तो ब्राह्मण हूं नहीं, मरोगे आप ही लोग जाके वहां पे।
हाँ। अरे कैसे नहीं हो होते नहीं, तिवारी कहाँ से लिखते?
ना ना ना। अच्छा यार, अभी इतना लंबा ज्ञान दिया यार, आपके कान पक गए कि कान के बाल इतने बड़े हैं भाई कि मेरी आवाज आपके कान पे नहीं
अच्छा, राम बचाने आएँगे क्या?
वहां वहां कौन मानेगा जो तिवारी देखेगा खदेड़ेगा।
पहुंची यार, बताया तो। पूछ लो यहीं पे बैठे हुए मेरे साथी है भैया, मेरे को यूरेशिया भेजोगे कि राघव को भेजोगे यूरेशिया? और भाई ये यूरेशिया वाला जो ताना है ना, ये आप ही लोगों के लिए, क्योंकि जमीन फाड़ के पैदा हुए हो ना आप लोग तो।
कहाँ कहाँ लिखा अमित तिवारी को नहीं भेजेंगे? नहीं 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 नहीं, वहां ब्राह्मणों लिखा है, राघव राघव नहीं लिखा, राघव नहीं लिखा है, ब्राह्मणों लिखा है, राघव नहीं लिखा है, अमित तिवारी भी जाएगा।
दयानंद सरस्वती तो यही लिखा है, आप ही लोगों ने पूरा। अच्छा ये, ये एक इतना लंपट किस्म का ना ना रुको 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 रुको,
<laughs>
ये देखो भाई, गांजा सूंघ के ब्राह्मण बैठा हुआ है। आजाद चोट दबाओ इसकी।
क्या ये ये ये
क्या हो गया है भाई?
देखे? ब्राह्मण पगला गया है
अमित
तो मैं
भाई, गांजा हंस रही है बेवकूफ जैसे।
तिवारी भी जाएगा।
ये देखो, ये
ये ये इसको हंसना भी नहीं आता, क्या हो गया इसको? क्या हो गया
ये
ये देखो भाई,
भाई,
देखिए बीड़ी तम्बाकू
शिवलिंग ज्यादा
पगला गया क्या?
से बीड़ी तम्बाकू
रगड़ ली है इसने, शिवलिंग ज्यादा
बीड़ी
से
रगड़ ली है।
बीड़ी
उधर बीड़ी तम्बाकू से उधर पंडितों के दाँत काले हो गए थे, इनका फेफड़ा भी काला हो गया लगता है पी-पी के। किस तरीके से ये बात कर रहे हैं?
अरे भाई ये सस्ता नशा सूंघ रहा है, ये सूंघता है नमक।
दिल भी काला हो गया।
हाँ।
नहीं नहीं, अमित तिवारी भी जाएगा, वो जेएनयू में लिखा है।
कहाँ पहुंच गया यूरेशिया। अरे यार अच्छा एक बात बताओ, अच्छा सुनो ना राघव जी सुनो, कभी देश के बाहर गए हो?
हाँ हाँ सुन रहा हूँ।
पासपोर्ट है आपके पास? पासपोर्ट है?
हाँ है है।
अ, देश के बाहर गए हो कभी?
अभी देश के बाहर ही हूँ।
कहाँ पे हो, कहाँ पे हो आप बताओ तो चलो।
<laughs> नहीं बताऊंगा।
अरे यार सुनो, अरे ये देखो कितना झूठा आदमी है यार, और हमको आगे जो हमको बोल रहा है कि झूठ बोले। बताओ ना यार कहाँ पे हो, बताओ।
नहीं, पहले जेएनयू में बताओ, लिखा अमित तिवारी नहीं जाएगा?
अरे भाई जेएनयू को छोड़ो यार, ये जेएनयू है क्या?
नहीं लिखा, मैं तो नहीं देखा।
ये जेएनयू है क्या?
यूरेशिया, यूरेशिया जाने वाले हो ना?
अरे भाई बताओ ना, या, या यार सुनो ना, बताओ ना कहाँ पे हो आप, कहाँ
ये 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 ये
मैं नेपाल में
मतलब किस देश में
ये, ये
हूँ।
हो?
हंसता कैसे?
नेपाल, नेपाल।
नेपाल में हो?
हाँ हाँ।
नेपाल में हो? तो भाई इस देश की क्यों चिंता सता रही है यार?
ब्राह्मण की चिंता सता रही है, मेरे रिश्तेदार हैं वहां पे।
अरे ना ना भाई, भारत देश की चिंता क्यों सता रही है? और राम मंदिर को क्यों बोले?
भारत की क्यों?
ये तो आपका देश ही नहीं है फिर तो।
हाँ, रा, राम
यार आप तो, यार आप तो सच के विदेशी ब्राह्मण निकले भाई।
राम मंदिर हिंदुओं का है।
हाँ ये तो सच के विदेशी ब्राह्मण।
हैं? ये तो आपका देश ही नहीं है।
अच्छा
अरे
आप, आप
रॉक्सी सर भी आ गए।
तुम्हारी तरह गंदा थोड़े ही हूँ।
कौन हो यार यहाँ पे टे टे करने वाले? आप हो कौन टे टे करने वाले भाई? जेएनयू का नाम ले रहे हो, आइए अब जेएनयू आपके देश में नहीं है भाई, हैं?
तुम लोग ब्राह्मणों की बात कर रहे हो। तुम्हारी जेएनयू की गंदगी पूरे एशिया, मध्य एशिया में फैली हुई है। इतना गंदा जगह है वो कि यहाँ पे माओवाद,
अरे यार वो एक मिनट सुनो ना, क्या वो आपके देश में है क्या? आपके देश में है? आप अपने देश का देखो ना यार, यहाँ कहाँ घुस रहे हो आप?
नेपाल, हाँ नहीं तो नेपाल में माओवादी एक्सपोर्ट करने वाला जेएनयू है ना।
अरे यार ये अजीब बात है।
आपको कैसे पता?
तो अरे भाई उसके लिए चीन से जाके लड़ो ना यार।
तुम लोग जो है सबको परेशान किए, इतने गंदे हो, सबको गंदा बना रहे हो तुम लोग।
सुनो एक काम करो, एक यार, यार एक काम करो, चीन से जाके लड़ो आप लोग तो।
तुम लोग एक गंदी मानसिकता के लोग हो।
अच्छा, नंबूदरी ब्राह्मण के पास आप जाएँगे क्या?
नहीं नहीं सुनो ना, आप लोग ना योनि के मध्य में चिकुर चिकुर के साथ में जो ब्रह्मा विष्णु महेश खोजते हो ना, तो माओ, माओ जो था ना वो चीनी था, वहां जाके लड़ो ना भाई उससे।
हम्म? तुम लोग जो है झूठ, तुम्हारे देश में तो झूठ ये भी चलता है कि अंबेडकर ने, अच्छा ये बताओ, अंबेडकर का लिखा संविधान किस देश में चलता है भाई?
हम्म।
मैंने तो नहीं देखा कहीं विश्व में कहीं चलता हो।
भारत में चलता है भाई। और अंबेडकर नहीं, डॉक्टर अंबेडकर बोल भाई, डॉक्टर अंबेडकर बोल।
भारत में भारत का संविधान चलता है। अंबेडकर ने कब लिख दिया? भारत में भारत का संविधान है, अंबेडकर का नहीं है।
यार इसकी चोट दबाओ साले की आजाद।
<laughs> कितना पढ़े हो मेरे भाई?
डॉक्टर अंबेडकर बोल भाई, डॉक्टर अंबेडकर।
कितना पढ़े हो मेरे भाई?
ये
हाँ जी, जय भीम सबको सर।
कुछ भी मत बोलो यार, लाइव चल रहा है ये।
रॉक्सी सर भी आ गए।
हाँ जी,
जय भीम।
जय भीम रॉक्सी सर
हाँ जी,
रॉक्सी सर जय भीम।
जी, जय भीम।
हाँ हाँ अब रॉक्सी सर का टर्न है भाई।
हाँ जी, जय भीम।
रॉक्सी सर जय भीम।
आ, वो क्या अंबेडकर अंबेडकर करके बात कर रहा है।
हाँ भाई आप संभालिए।
अबे तेरे राम ने क्या लिख दिया लंपट ने?
वो ऐसा लंपट था, उसने ये देखा कि शंभू के एक शूद्र है, वो भगवान का नाम ले ला ले रहा है, उसका उसने गला काट दिया। पे तेरे लंपट राम ने क्या लिख दिया? तेरा कृष्ण सोलह हजार औरतें रखता है, लड़कियों को नंगे दिखाते हुए दे, देखता है। अबे तेरे कृष्ण ने क्या कर दिया? तेरा शिवजी हाथ में लिंग लिए साले लोगों को दिखाता हुआ डेड डिक फ्लैशर, उसने क्या कर दिया? अबे गधे एक नंबर के, वो जो तुम्हारा तुलसिया था, वो जो उसने रामचरितमानस लिखी है, उसमें वो लिखता है, राम शूर्पणखा को कहता है कि जा मेरे भाई के पास चली जा, जो ए, अन, जो ब्याह नहीं है वो शायद तुमसे शादी वादी कर ले। वो राम झूठ बोलता है। अबे तेरे लंपट राम ने क्या कर दिया? बाबा साहब का नाम इज्जत से लेना, नहीं तो तुम्हारे बापों की धोती ऐसी उतारूंगा सारी जिंदगी नहीं बांध पाओगे। मेरे बाप ने जो लिख दिया वो हमारे लिए काफी है। तुम्हारे जो बाप ने, साले तुम्हें तो यही नहीं पता तुम्हारे बाप ने लिख क्या क्या दिया है। योनि योनि तंत्र, अबे दौर फिटे मुंह त्याडा, सारा दिन योनि में बैठे रहते हो। वो हाथ में लिंग लेके लोगों को दिखाता फिरता है आपका शिव जी है। वो मेनका को देखता है, उसका स्पर्म गिर जाता है। ओ भाई तुम्हारी तुम, तुम्हारे तुम्हें कुछ है, तुम्हें तुम्हारी इन किताबों में कोई इंसानों वाली बात कि जानवर हो तुम लोग, सारा दिन तुम लोग झूठ बोलते। अबे वो स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद जब शिकागो में गया, उनको तो बुद्धिस्ट ने बोला कि हमारा टाइम ले लो, उसको तो तुम्हारे ब्राह्मणों ने टाइम ही नहीं दिया था उसको। और वो स्वामी विवेकानंद जो कहता था बीफ खाना चाहिए, जो खाता था एंड तक खाता रहा वो।